हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Manthan online classes में। आज हम लोग इस वीडियो में क्लास दसवीं के रसायन विज्ञान के Lesson वन को पढ़ेंगे। तो चलिए बिना समय को व्यतीत करते हुए आज हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का हमारा ये टॉपिक रहेगा रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के बारे में। आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में कि रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है और समीकरण क्या होते हैं, इसके कौन-कौन से प्रकार होते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले हम जानेंगे रासायनिक अभिक्रिया। इसको इंग्लिश में बोला जाता है ना ChemicalReaction. तो देखिए ChemicalReaction होता क्या है, जब कोई पदार्थ अकेले या किसी अन्य पदार्थ से क्रिया करके, जब कोई पदार्थ अकेले या किसी अन्य पदार्थ से क्रिया करके एक भिन्न गुणधर्म वाले या एक या एक से अधिक नए पदार्थों का निर्माण करता है, तब वह प्रक्रिया क्या कहलाती है, रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। यानी कहने का मतलब यह है कि जब कोई भी पदार्थ हो, पदार्थ तत्व हो या यौगिक हो, ठीक है, अकेले ही या किसी अन्य पदार्थों के साथ मिल करके, ठीक है, भिन्न गुण वाले एक या एक से अधिक पदार्थों का निर्माण करता है, तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है, रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। जैसे में देखिए, जैसे में हाइड्रोजन के को हम क्लोरीन के साथ जब अभिक्रिया कराते हैं तो ये क्या बनाता है, हाइड्रोजन क्लोराइड। यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड जो है ये क्या है, आ, ये हमारा नए पदार्थ का निर्माण हुआ है। कौन-कौन मिलकर निर्माण किया है, तो हाइड्रोजन को और क्लोरीन। हाइड्रोजन और क्लोरीन को जब हम एक साथ अभिक्रिया कराए हैं तो ये दोनों क्रिया करके क्या बनाया है, हाइड्रोजन क्लोराइड। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं hydrogen plus C L two यानी कि S two plus C L two ये बनाता है टू एच सी एल, ठीक है। आगे देखिए, आगे हम जानेंगे अभिकारक और प्रतिफल के बारे में। तो देखिए अभिकारक को हम इंग्लिश में बोलते हैं रिएक्टेंट। तो रिएक्टेंट होता क्या है, अभिकारक हम कहते किसको हैं, रासायनिक अभिक्रिया में रिएक्टेंट हम कहेंगे किसको, अभिकारक कहेंगे किसको। तो देखिए जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेकर नए पदार्थ बनाते हैं, यानी कि जो पदार्थ होगा रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेगा, ठीक है, और नए पदार्थ का निर्माण करेगा, तो उन्हें क्या कहेंगे हम, अभिकारक कहेंगे, रिएक्टेंट कहेंगे, ठीक है। और जो प्रतिफल किसको कहेंगे, प्रोडक्ट किसको कहेंगे, तो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बने नए पदार्थ क्या कहलाएंगे, प्रतिफल कहलाएंगे। यानी कहने का मतलब ये है ना, एग्जाम्पल के माध्यम से समझिए, जो जो पदार्थ मिलेंगे, ठीक है, जो जो पदार्थ अभिक्रिया में भाग लेंगे वो क्या कहलाएंगे, अभिकारक कहलाएंगे, रिएक्टेंट कहलाएंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन और क्लोरीन क्या है, रिएक्टेंट है, क्या है, रिएक्टेंट है, ठीक है, रिएक्टेंट है आपका।
क्योंकि हाइड्रोजन और क्लोरीन क्या कर रहा है, अभिक्रिया में भाग ले रहा है। भाग लेने के बाद से क्या बना रहा है, भाग लेने के बाद से आपका टू एच सी एल यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड का निर्माण कर रहा है। तो हाइड्रोजन क्लोराइड आपका क्या होगा, प्रोडक्ट होगा। क्या होगा, प्रोडक्ट होगा। प्रोडक्ट का मतलब प्रतिफल होगा, ठीक है। हाइड्रोजन क्लोराइड जो होगा क्या होगा, आपका प्रतिफल होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, <clears throat> इसके बाद हम समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाओं की विशेषताएं क्या-क्या होती है। तो देखिए, जब रासायनिक अभिक्रिया होगा ना तो उसमें निम्नलिखित विशेषताएं हो सकती है। सबसे पहले गैस की उत्पत्ति होगी, यानी कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसमें हम ये देखेंगे कि गैस की उत्पत्ति होती है और शेप बनता है, रंग में परिवर्तन होता है, उसका रंग क्या होता है, उसमें चेंजिंग होता है, ताप में परिवर्तन, टेम्परेचर में परिवर्तन हो जाता है, और उसके अवस्था होता है जो, ठीक है, उसके अवस्था में क्या होता है, परिवर्तन होता है। तो ये पांच प्रकार की जो चीज़ें हैं ये क्या होती है, रासायनिक अभिक्रिया की विशेषताएं होती हैं। यानी कि जब भी रासायनिक अभिक्रियाएं होगा तो उसमें इन पांचों चीज़ों का परिवर्तन होता है या बनता है, ठीक है। इसके बाद से देखिए, इसके बाद से आपका आएगा रासायनिक समीकरण, इंग्लिश में बोला जाएगा उसको ChemicalReaction, ठीक है। तो अब हम जानेंगे कि ChemicalReaction होता क्या है। तो देखिए, किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों के संकेत एवं सूत्रों की सहायता से उस क्रिया का या उस अभिक्रिया का संक्षिप्त निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है। एक बार और समझिए, किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थों के संकेत एवं सूत्रों की सहायता से उस अभिक्रिया का संक्षिप्त निरूपण, यानी कहने का मतलब यह है ना कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले जितने भी पदार्थ हैं, ठीक है, वो चाहे तत्व हो या यौगिक हो, जितने भी पदार्थ हैं उन पदार्थों का संकेतों या सूत्रों की सहायता से जो संक्षिप्त निरूपण होता है उसे क्या कहते हैं, रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे हाइड्रोजन हो गया आपका, क्लोरीन हो गया, तो हाइड्रोजन को हम एच लिखते हैं, क्लोरीन को क्या लिखते हैं, सी एल लिखते हैं, ठीक है। ये आपका बनाता है क्या, एच सी एल बनाता है, ठीक है। इसको हम करते हैं तो यहाँ पे टू से गुणा करा देंगे तो ये क्या होगा आपका, ये आपका जो होगा ना, ये जो आपका होगा ये क्या होगा, ये रासायनिक समीकरण होगा, ठीक है। अब देखिए रासायनिक समीकरण लिखने के नियम क्या-क्या हैं, तो इसको देखिए नियम कैसे लिखेंगे रासायनिक समीकरण को, तो इसको देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अभि अभिक्रिया के अभिकारकों को उनके संकेतों या अणुसूत्रों के पदों में समीकरण के बाईं ओर लिखेंगे, यानी कि जितने भी अभिकारकों के जो सूत्र होंगे या संकेत होंगे उनको क्या करेंगे हम, बाईं साइड में लिखेंगे, तीर के निशान जो होगा उसके बाईं साइड में लिखेंगे, ठीक है। दूसरा नंबर, अभिकारकों के सूत्रों के बीच ठीक है, धन चिन्ह दिया जाता है, प्लस का चिन्ह दिया जाता है, यानी कि जो भी अभिकारक लिखेंगे, जो हमारा रिएक्टेंट होगा उसके बीच में किसका चिन्ह होगा, प्लस का चिन्ह होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, <clears throat> अभिक्रिया के प्रतिफल को उनके संकेतों या अणुसूत्रों के पदों में समीकरण के दाईं ओर लिखा जाता है, यानी कि जो प्रतिफल हमको प्राप्त होंगे ना, उन प्रतिफलों को किधर लिखेंगे, यानी कि तीर के दाहिने साइड में लिखेंगे। ये हमारा क्या होगा, प्रतिफल होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, प्रतिफलों के सूत्रों के मध्य प्लस का चिन्ह क्या किया जाता है, दिया जाता है, यानी कि अभिकारक में भी प्लस का चिन्ह और प्रतिफल में भी प्लस का चिन्ह दिया जाता है। आगे पांचवा नंबर पॉइंट है कि अभिकारकों और प्रतिफलों को एक तीर चिन्ह द्वारा अलग अलग प्रदर्शित किया जाता है। यह तीर चिन्ह बताता है कि अभिक्रिया किस दिशा में हो रही है। यानी कहने का मतलब यह है कि ये जो तीर का चिन्ह होता है, ठीक है, ये हमको बता रहा है कि अभिक्रिया इस दिशा में क्या हो रही है, हो रही है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम जानेंगे संतुलित और असंतुलित रासायनिक समीकरण कहेंगे किसको, ठीक है। तो सबसे पहले हम संतुलित रासायनिक समीकरण देखते हैं। बैलेंस्ड ChemicalReaction इसका इंग्लिश होता है। तो देखिए, संतुलित रासायनिक समीकरण वह समीकरण है जिसमें समीकरण के दोनों ओर, ठीक है, समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक तत्व के, यहाँ प्रत्येक होगा, प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान हो, ठीक है। यानी कि जब परमाणुओं की संख्या दोनों तरफ, यानी कि प्रतिफल में भी और अभिकारक में भी, ठीक है, अभिकारक में भी और प्रतिफल में भी, दोनों तरफ जब परमाणुओं की तत्व के परमाणुओं की संख्या क्या होगा, समान होगा, तो उसको हम क्या कहेंगे, बैलेंस्ड ChemicalReaction कहेंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी आपका टू, दो हाइड्रोजन है और दो क्लोरीन है, यहाँ पे भी क्या है, दो हाइड्रोजन और दो क्लोरीन, यानी कि हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ तीर के निशान के इधर भी और इधर भी, ठीक है, दोनों तरफ रिएक्टेंट अभिकारक में भी और प्रतिफल में भी दोनों तरफ क्या है, परमाणुओं की संख्या समान है, तो इसलिए क्या होगा, संतुलित रासायनिक समीकरण होगा। अब देखिए असंतुलित रासायनिक समीकरण किसको कहेंगे, तो असंतुलित रासायनिक समीकरण वह है जिसमें समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक परमाणुओं की संख्या समान नहीं होती है, यानी कि जब परमाणुओं की संख्या दोनों तरफ क्या होगी, समान होगी, उसको हम क्या कहेंगे, बैलेंस्ड बैलेंस्ड ChemicalReaction होगा। और जब बैलेंस समीकरण के परमाणुओं की संख्या बराबर नहीं होगा दोनों तरफ, ठीक है, तो उसको क्या कहेंगे, समान नहीं होगा, तो उसको हम कहेंगे असंतुलित रासायनिक समीकरण। जैसे में देखिए एच टू ओ टू, यहाँ पे हाइड्रोजन का भी दो अणु है, परमाणु है, परमाणु की संख्या यहाँ पे ऑक्सीजन के भी दो है, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन दो है बराबर है, लेकिन ऑक्सीजन का क्या है, एक है, तो बराबर नहीं है, तो इस प्रकार ये क्या होगा, असंतुलित रासायनिक समीकरण होगा। अब देखिए समीकरण संतुलित करने के नियम, सबसे पहले हम जानेंगे कि समीकरण संतुलित करने के नियम कितने होते हैं, कई पर कितने प्रकार से हम समीकरण को संतुलित कर सकते हैं। तो इसको देखिए, किसी भी समीकरण को संतुलित करने के लिए मुख्य रूप से दो नियम हैं। पहला आपका हो गया अनुमान द्वारा संतुलन विधि, balancing by heat and triad method, और दूसरा होता है बीजगणितीय अलजेब्रिक मेथड। तो इस वीडियो में हम लोग आज पढ़ेंगे अनुमान द्वारा संतुलन करना या संतुलित विधि, ठीक है। तो इसको देखिए, इस विधि में समीकरण से संबंध पदार्थों के संकेत और सूत्र के ठीक पहले आवश्यक गुणा का प्रयोग किया जाता है। गुणा का चयन इस प्रकार करते हैं कि समीकरण के तीर चिन्ह के दोनों ओर प्रत्येक परमाणुओं की संख्या क्या हो, समान हो, यानी समान हो जाए। कहने का मतलब यह है कि हीट एंड ट्रायल मेथड होता क्या है, सबसे पहले हम उसके संकेतों को और सूत्रों को इस प्रकार लिखते हैं, ठीक है, या संकेत सूत्र, संकेत या सूत्र जो होते हैं उनके पहले हम एक ऐसे आवश्यक गुणन, गुणक से का प्रयोग करते हैं, कोएफिशिएंट का प्रयोग करते हैं, जिससे गुणा करने के बाद से समीकरण के दोनों तरफ यानी कि चिन्ह, तीर चिन्ह के दोनों तरफ प्रत्येक परमाणुओं की संख्या क्या हो, समान हो जाए। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसके माध्यम से समझते हैं कि ये कैसे होगा। तो देखिए, यहाँ पे हम Mg को HCl के साथ यानी मैग्नीशियम को हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करा रहे हैं, तो MgCl2, ठीक है, और H2 बना रहा है, ठीक है। तो इसको हमको संतुलित करना है कि ये कैसे होगा, कैसे संतुलित होगा। तो देखिए आपका सबसे पहले हम करेंगे कि क्या देखेंगे समीकरण जो दिया है इस समीकरण में दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या समान है या नहीं, कौन-कौन से तत्व के जो परमाणुओं की संख्या है समान है और कौन-कौन से परमाणुओं के तत्व के परमाणुओं की संख्या समान नहीं है। तो देखिए लिखेंगे समीकरण तीर के दोनों तरफ प्रत्येक परमा-, प्रत्येक प्रकार के तत्व के परमाणुओं की संख्या गिनकर लिखने पर। देखिए मैग्नीशियम, क्लोरीन, हाइड्रोजन, ये तीन प्रकार के क्या है, तत्व हैं। इसमें हम देख रहे हैं कि बाईं ओर आपका एक एक एक, यानी कि तीनों में क्या है, एक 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 है। मैग्नीशियम का भी एक है, आपका हाइड्रोजन का भी एक है, क्लोरीन का भी क्या है, एक है। उसी प्रकार हम जब दाहिने साइड में देख रहे हैं तो देखिए दाहिने साइड में क्या है ना कि मैग्नीशियम का एक है, ये तो ठीक है बराबर है, लेकिन सी एल टू यानी कि क्लोरीन का यहाँ पे दो है और हाइड्रोजन का भी क्या है, दो है, तो ये दोनों बराबर नहीं है। तो हम करेंगे क्या, आवश्यक कोफिशिएंट से क्या करेंगे, गुणा कराएंगे, ठीक है, गुणक से गुणा कराएंगे। अब लिखेंगे कि अब तत्व के परमाणुओं की संख्या समान करने के लिए आवश्यक गुणक से गुणा करने पर करेंगे क्या, <clears throat> यहाँ एच सी एल है ना, तो इसमें हम क्या करेंगे, दो से गुणा करा देंगे, ठीक है।
और ये जैसे है कि जैसे रह जाएगा। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि दो हाइड्रोजन हो गया, दो क्लोरीन हो गया, यहाँ पे आपका दो क्लोरीन हो जाएगा और दो हाइड्रोजन हो गया, एम जी तो एक एक क्या है, बराबर है। इस प्रकार ये समीकरण क्या हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा। तो आप कोई भी समीकरण को संतुलित करने के लिए हीट एंड ट्राई मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। ये आसान भी है और जल्द से जल्द हो भी हो भी जाएगा। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे रासायनिक समीकरण अभिक्रियाओं के प्रकार, यानी कि types of ChemicalReaction होता क्या है, यानी कि कितने टाइप्स के ये होते हैं ChemicalReaction। तो देखिए इसमें आपका पहला टाइप्स है ना, पहला टाइप है संयोजन या संश्लेषित अभिक्रिया। तो देखिए संयोजन अभिक्रिया कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता क्या है, तो देखिए संयोजन अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ परस्पर संयोग कर एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। जो नए पदार्थ का के गुण होंगे वो मूल पदार्थ के गुण से क्या होते हैं, बिल्कुल भिन्न होते हैं। यानी कहने का मतलब यह है ना कि देखिए यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन और ऑक्सीजन दो या दो से अधिक पदार्थ परस्पर संयोग करके एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। तो देखिए यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन दो पदार्थ है ना, ये दोनों संयोग करके एक पदार्थ का निर्माण कर रहा है सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का। ठीक है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड का जो गुण होगा ये मूल पदार्थ यानी कि कार्बन और ऑक्सीजन से क्या है, बिल्कुल भिन्न है। तो इस प्रकार जो इक्वेशन होगा, इस प्रकार जो अभिक्रिया होगा, इस प्रकार की अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे, संयोजन अभिक्रिया कहेंगे, जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ परस्पर संयोग करके एक पदार्थ का निर्माण करेंगे। ठीक है, इसके बाद से हम इसी में पढ़ेंगे ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया। ठीक है, तो ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है इसको थोड़ा देख लीजिए। जिन अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण में ऊष्मा उत्पन्न हो उसमें ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, जैसे प्राकृतिक गैस का दहन। यानी कि जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का क्या होता है, उत्पन्न होता है, यानी कि ऊष्मा उत्पन्न होगा तो वो क्या होगा, ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया होगा। जैसे प्राकृतिक गैस मीथेन का क्या हो गया, दहन हो गया। सी एच फोर क्या है, प्राकृतिक गैस है, जब इसको हम ऑक्सीजन की उपस्थिति में कराते हैं अभिक्रिया तो C O two carbon dioxide और टू एच टू ओ यानी कि जल और ऊर्जा क्या होती है, उत्पन्न होती है। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे दूसरा नंबर हमारा है वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। तो इसको देखिए ये क्या होगा आपका, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एक रासायनिक पदार्थ टूटकर दो या दो से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करता है। ठीक है, जिनके गुण मूल पदार्थ के गुण से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। इसमें क्या होता है ना कि पदार्थ एक रहेगा लेकिन वो टूट करके कितने क्या करेगा, वो पदार्थ टूटने के बाद से दो या दो से अधिक प्रकार के पदार्थ का क्या करेगा, निर्माण करेगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि C A C O three calcium carbonate जो है ये टूट करके सी ए ओ और सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड में दो प्रकार के तत्व, दो प्रकार के पदार्थ का निर्माण क्या कर रहा है, ये टूटने के बाद से कर रहा है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को हम वियोजन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। अब वियोजन अभिक्रिया का जो टूटना है ना, ये तीन प्रकार से होता है, ठीक है। कितने प्रकार से होता है? तीन प्रकार से। कौन कौन? तो ऊष्मा द्वारा, विद्युत द्वारा और सूर्य के रोशनी द्वारा। तो चलिए एक एक करके हम देखते हैं कि क्या क्या होता है। देखिए ऊष्मा द्वारा क्या होता है, ऊष्मीय वियोजन इसको कहते हैं हम। तो जो वियोजन ऊष्मा के द्वारा होता है उसे हम ऊष्मीय वियोजन कहते हैं। जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट, इसको तोड़ने के बाद से सी ए ओ और कार्बन डाइऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड और आपका कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण कर रहे हैं। तो इस प्रकार के ऊष्मा को, इस प्रकार के वियोजन को हम ऊष्मीय वियोजन कहते हैं। दूसरा नंबर आपका पॉइंट है ना विद्युत वियोजन, ठीक है। तो इसको देखिए, विद्युत वियोजन किसको कहेंगे हम, इसको थोड़ा समझिए। तो विद्युत धारा के द्वारा होने वाला या किया गया वियोजन विद्युत वियोजन कहलाता है। जैसे कि जल को हम विद्युत के साथ जब अभिक्रिया कराते हैं तो एच टू यानी कि हाइड्रोजन और प्लस क्या बनाता है, ऑक्सीजन बनाता है, ठीक है। उसके बाद से देखिए प्रकाशकीय वियोजन, प्रकाशकीय यानी कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होने वाला वियोजन, होने वाला प्रक्रिया या होने वाला वियोजन क्या कहलाएगा, प्रकाशकीय वियोजन कहलाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि टू ए जी सी एल ये सूर्य की उपस्थिति में क्या करता है, ए जी अलग हो जाता है और सी एल टू कार्ब क्लोरीन क्या होता है, अलग हो जाता है। इसके बाद से हम देखेंगे इसी में, इसमें ही ऊष्मा क्षेपी, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, ऊष्मा क्षेपी वहाँ पे पढ़े पढ़े थे और यहाँ पे पढ़ेंगे हम ऊष्मा शोषी। तो जिन अभिक्रियाओं में ऊर्जा का अवशोषण होता है, ठीक है, उसे ऊष्मा से ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। जैसे कि आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। इसके बाद से देखिए तीसरा पॉइंट हमारा है विस्थापन अभिक्रिया, इसको बोला जाता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो किसी तत्व द्वारा, ठीक है, किसी तत्व द्वारा किसी यौगिक से दूसरे तत्व को हटाने की क्रिया विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है या कहा जाता है। यानी कि कोई तत्व ना, किसी तत्व के द्वारा या किसी रासायनिक अभिक्रिया में कोई तत्व किसी यौगिक से, किसी यौगिक से दूसरे तत्व को हटा देगा तो उस प्रकार जो अभिक्रिया होगा उसको हम विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि एम जी और C O S O four copper sulphide, ठीक है, यहाँ पे क्या कर रहा है कि कॉपर जो है, ठीक है, अलग हो जा रहा है और एस ओ फोर जो है एम जी के साथ मिल जा रहा है, ठीक है। तो M G S O four magnesium sulphide और ये कॉपर क्या हो रहा है, अलग हो रहा है। तो इस प्रकार ये हटाने की जो प्रक्रिया है, दूसरे तत्वों को हटाने की जो प्रक्रिया है, ठीक है, कॉपर को हटाने की जो प्रक्रिया है, ये क्या, क्या कौन सी प्रक्रिया कहलाएगी, विस्थापन अभिक्रिया कहलाएगी। उसके बाद से होता है द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो देखिए द्विविस्थापन अभिक्रिया किसमें, किसको कहेंगे, जब दो या जब दो अभिकारक अपने समूह को अदला बदली करके दो नए पदार्थों का निर्माण करें तो ऐसी अभिक्रिया द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाती है या कहा जाता है। जैसे में आप देख सकते हैं देखिए जैसे में कि N A two S O four और B A S C L two, ये दो प्रकार के अलग अलग क्या है, समूह है। ये दोनों अपने में अदला बदली कर लेते हैं, यानी कि एन ए टू जो है ये सी एल के साथ मिल जाता है और बी ए बेरिलियम जो है एस ओ फोर के साथ मिल जाता है, और दोनों ये बना लेते हैं टू एन ए सी एल और plus B A S O four. तो इस प्रकार अदला बदली करके बनाने की, अदला बदली करने के बाद से जो पदार्थ का नए पदार्थ का निर्माण होता है, तो इस प्रकार की अभिक्रिया को हम द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। इसके बाद से देखिए पांचवा है अपचयन, उपचयन, अपचयन या रेडॉक्स अभिक्रिया। तो रेडॉक्स अभिक्रिया हम कहेंगे किसको, इसको देखिए, जब उपचयन अपचयन दोनों ही या दोनों एक ही अभिक्रिया में होता है उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अपचयन या उपचयन की क्रिया जो होगी ना, दोनों एक ही अभिक्रिया में होगी तो उसको हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे अब कि अपचयन होता क्या है और उपचयन होता क्या है। तो उपचयन देखिए, पहला नंबर आपका है उपचयन। तो उपचयन हम होता क्या है, देखिए इसको, किसी पदार्थ में, किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, उपचयन कहलाता है। जैसे कि Mg में ऑक्सीजन यहाँ पे क्या बन रहा है, तो टू एम जी हो रहा है, यानी कि आप देख रहे हैं कि मैग्नीशियम में ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, जुड़ना, जुड़ने का काम हो रहा है, ठीक है। तो जब जुड़ने का काम होगा तो उसको क्या कहेंगे हम, उपचयन कहेंगे। और जिसमें उसका पृथक होना, निकलने का काम जो होगा वो क्या कहलाएगा आपका, ऑक्सीजन का पृथक होना क्या कहलाता है, अपचयन कहलाता है। जैसे में आप देख सकते हैं यहाँ पे सी यू ओ प्लस हाइड्रोजन, ठीक है, ये आपका बनाता है क्या, एच टू ओ आपका अलग अलग दोनों हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉपर और प्लस एच टू ओ, ठीक है, हाइड्रोजन जल जो होता है बाहर निकल जाता है, यानी कि ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, पृथक हो, हो रहा है, ठीक है। इसके बाद से हम देखेंगे आपका है दैनिक जीवन में उपचयन अभिक्रियाओं के क्या क्या प्रभाव हैं। तो इसमें पहला नंबर देखिए आपका संक्षारण है, करेक्शन जिसको बोला जाता है। जब कोई धातु अम्ल आर्द्रता, अम्ल आर्द्रता इत्यादि के संपर्क में आती है तो यह संक्षारित हो जाती है और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम, संक्षारण कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि लोहे पर जंग का लगना, चांदी के ऊपर काली परत, तांबे के ऊपर हरी परत, ये क्या है, ये आपका संक्षारण है। यानी कि हम देखते हैं कि जब लोहे को इस वायुमंडल में छोड़ देते हैं तो ज़मीन से क्या करता है, नमी आर्द्रता को ग्रहण करता है और ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या होता है, संक्षारित हो जाता है। तो हम उसे क्या कहते हैं, लोहे पर जंग का लगना कहते हैं। हम कहते हैं कि लोहा पर क्या हुआ है, जंग लग गया है, ठीक है। इसके बाद से देखिए संक्षारण को हम कैसे रोकेंगे, तो संक्षारण को रोकने के लिए हम लोहे की जो वस्तु होगी उस वस्तु को क्या कर सकते हैं, पेंट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, उसका संक्षारण जल्दी नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद से है विकृत गंधिता, ये क्या होता है, रेंसिडिटी। तो देखिए वसा युक्त और तेलीय सामग्री वायु के संपर्क में जब आती है तो अपचयित हो जाती है, जिससे उसके स्वाद और गंध में परिवर्तन हो जाता है और वह खराब हो जाती है। उसे क्या कहते हैं? विकृत गंधिता कहते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं विकृत गंधिता क्या है, रेंसिडिटी क्या है। तो जब आप देखेंगे कि वसा युक्त या तेल से निर्मित जो वस्तुएं होंगी, जो सामग्री होगी, वह सामग्री जब वायु में आएंगी ना, वायु के संपर्क में आएगी तो वो अपचयित होगी। तो जब अपचयित होगी तो उसके स्वाद और गंध में क्या होगा, परिवर्तन हो जाएगा। जब परिवर्तन होगा तो सामान खराब हो जाएगा, ठीक है, वायु सामग्री जो होगी खराब हो जाएगी। वही खराब होने की जो प्रक्रिया उसे हम विकृत गंधिका कहते हैं। जैसे चिप्स का पैकेट है, चिप्स का पैकेट आप देखे होंगे उसमें थोड़ा भी हवा लगता है तो क्या होता है, खराब हो जाता है, उसका स्वाद में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद से देखिए विकृत गंधिका से विकृत गंधिता से बचने के लिए खाद्य पैकेटों में हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो जल्द उस खराब नहीं हो, ठीक है। अगर अगर आपको ये हमारा ऑनलाइन वीडियो क्लासेस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइन लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।